हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे टिश्यूज़ के बारे में, यानी कि ऊतक के बारे में। वो तो हमने पहले भी करी थी, आपको पता है, पर आज हम बात करेंगे प्लांट टिश्यूज़ के बारे में, पादप ऊतक के बारे में। किसके बारे में? प्लांट टिश्यूज़ के बारे में। नाउ गाइज, प्लांट टिश्यूज़ में बहुत तरीके के टिश्यू हैं। आपने पढ़ा होगा सिंपल परमानेंट, कॉम्प्लेक्स परमानेंट और मेरिस्टेमेटिक, लेकिन वो बेटा डायरेक्ट नहीं पढ़ सकते हम। Based on their location, based on their function, मतलब वो किस तरीके से हैं, बेस्ड ऑन देयर ग्रोथ, वो किस तरीके से ग्रो कर रहे हैं। एक हम आधार तय करते हैं किसी चीज़ का डिवीजन करने से पहले, किसी की हम कैटेगरी बनाने से पहले एक आधार बनाते हैं, एक बेस बनाते हैं, मतलब कि इस बेस पर हम इसको डिवाइड करेंगे। यानी कि आपने सुना होगा मेरिट लिस्ट वाले बच्चे, अब ये एक बेस है बच्चों को डिवाइड करने का, मतलब कि उनके एक ग्रुप बनाने का। अब मैंने बोल दिया मेरिट लिस्ट वाले बच्चे यहाँ पर आ जाओ जिनकी 9th क्लास में या 10th क्लास में मेरिट थी, तो जो 80 अबव परसेंट वाले बच्चे हैं वो सारे आ जाएंगे। उसमें 80 वाला भी आएगा, 81 वाला भी आएगा, और ऐसे चलते चलते जितना भी है, मतलब कि 100 तक जितना भी है वो सब आएगा, मतलब हर बच्चा उसमें आएगा। तो हमने एक बेस तैयार कर दिया कि इस बेस पर हम बच्चों को बुला रहे हैं, ठीक है। तो हमने एक कैटेगरी बना दी। उसी तरह बायोलॉजिस्ट ने क्या किया कि प्लांट में देखो कई तरीके के टिश्यू होते हैं, प्लांट्स में कई तरीके के टिश्यू होते हैं, पादपों में कई तरीके के ऊतक होते हैं। इस चीज़ को कंफ्यूजन कम करने के लिए बायोलॉजिस्ट्स ने क्या किया, उन्होंने तय किया कि हम अलग-अलग कैटेगरी बनाएंगे, उस कैटेगरी के अलग-अलग टिश्यूज़ के बारे में पढ़ेंगे और पढ़ाएंगे, जैसे भी उन्होंने सोचा था। और ये बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है, क्लासिफिकेशन करना, ठीक है, वर्गीकरण करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पर देख सकते हो बेस्ड ऑन द लोकेशन, मतलब कि कहाँ पर पाए जाते हैं। लोकेशन मतलब क्या होता है बेटा, कि किस जगह पर पाए जाते हैं, किस जगह पर, ठीक है, लोकेशन। तो इस बेस पर हमारे पास Meristematic टिश्यू है। इस बेस पर हमारे पास कौन सा टिश्यू है, meristematic, based on the location. Location. अब ये जो टिश्यू है ये ग्रोइंग टिश्यू भी है। कैसा है? ग्रोइंग टिश्यू, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। इसको हिंदी में विभा-, विभाज्य ऊतक कहते हैं। क्या बोलते हैं? विभाज्य ऊतक, मतलब विभाजन करने की क्षमता है इसके अंदर। ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। देखिए जो एपिकल मेरिस्टेमेटिक है इसको शीर्ष विभाज्य ऊतक बोलते हैं, लेटरल मेरिस्टेमेटिक को पार्श्व, अ, विभा-, पार्श्व विभाज्य ऊतक बोलते हैं, और इंटरकैलरी को अंतर्वेशी विभाज्य ऊतक बोलते हैं। आप देख लेना बाकी। अब मेरा मेन काम क्या है आपको इनके बारे में बताना। देखिए एपिकल, शीर्ष, हिंदी वाले को पता है शीर्ष का मतलब, इंग्लिश वालों को एपिक्स का मतलब पता होगा। एपिक्स, शीर्ष मतलब टॉप, एपिक्स मतलब टॉप, टॉप पर प्रेजेंट होंगे। मान लीजिए ये एक प्लांट है, ठीक है, ये एक प्लांट है और एक ग्रो हो रहा है, ये इसका स्टेम वाला पार्ट है इस साइड, और नीचे रूट्स जा रही हैं, ये वाला इसकी रूट्स है। तो रूट की टिप पर, रूट के बिल्कुल एंड पर कौन सा टिश्यू प्रेजेंट होगा? एपिकल मेरिस्टेमेटिक, यानी कि शीर्ष विभाज्य ऊतक। और हमारा जो स्टेम है इसके ऊपर, इसकी टिप्स पर कौन सा प्रेजेंट होगा?
एपिकल मेरिस्टेमेटिक यानी कि शीर्ष विभाज्य ऊतक। ये कहाँ पर प्रेजेंट होता है? टिप्स पर। कहाँ पर प्रेजेंट होता है? टिप्स पर, मतलब कि बिल्कुल ऊंचाइयों पर। ये देखिए रूट्स के लिए ऊंचाई क्या है, उसका बिल्कुल नीचे जाना। रूट्स के लिए उतनी अच्छी बात है जितना वो नीचे जाएगी, तो उसकी ऊंचाई हम गहराई से आ, मापते हैं। और जो हमारा स्टेम है उसकी ऊंचाई हम सीधा जैसे नापते हैं वैसे ही है, मतलब इस तरीके से स्टेम की। और नीचे जितना ज़्यादा जाएगा वो हम किसकी ऊंचाई को मेज़र करते हैं? रूट की, यानी कि गहराई ही हमारे लिए ऊंचाई का काम करती है। अच्छा, ये क्या करता है बेटा? ये लेंथ को इंक्रीज करता है। किसको? लेंथ को। कौन? Apical meristematic. Apical meristematic length को इंक्रीज करने में काम आएगा, लेंथ को बढ़ाने में, लंबाई को बढ़ाने में। अब लंबाई तो हो गई, अब चौड़ाई भी हो जाएगी। अब चौड़ाई भी करनी ज़रूरी है ना, उसके लिए कौन सा? लेटरल मेरिस्टेमेटिक। ये पार्श्व विभाज्योतक जो है ये क्या करता है? मान लीजिए, दोबारा से मान लीजिए, मान लीजिए क्या, मान ही लीजिए कि ये एक प्लांट है, ये आज से हमारा प्लांट है, ठीक है, आपको याद रखना ये हमारा प्लांट है नीला वाला। ये जो प्लांट है, ये प्लांट है जो, इसको अब लंबा तो बहुत हो गया अब, पर इसको साइड में से मोटा नहीं हुआ, ये बिल्कुल दुबला पतला है, बिल्कुल जैसे मैं हूँ वैसा ही है ये भी, ठीक है, मतलब दुबला पतला। तो अब देखिएगा जो ये दुबला पतला है तो ये साइड में से अगर ये मोटा हो जाए तो कितना बढ़िया लगेगा, मतलब इसको बढ़िया लगेगा, ऐसा ये मेरे से कह रहा था एक दिन, तो ये बहुत मोटा हो जाएगा ना, ठीक है। तो ये क्या करता है, साइड में से मोटा करता है, साइड में से मोटा करता है। मान लीजिए मैं ही एक पेड़ हूँ, आज से चलो मैं पेड़ बन जाता हूँ, तो मुझे साइड में से जो मोटा करेगा वो कौन करेगा? ये करेगा लेटरल Meristematic टिश्यू, ओके। अब इंटरकैलरी Meristematic टिश्यू, सर आपने ऊपर से भी लंबा कर दिया, मतलब लेंथ बढ़ा दी, साइड्स में भी एक तरीके से लेंथ ही बढ़ी ना, ऐसे ऐसे करके लेंथ बढ़ी, लेकिन सर बीच में आपने कुछ नहीं करा। देखिए बीच का जो काम करेगा वो करेगा इंटरकैलरी मेरिस्टेमेटिक, अंतर्वेशी विभाज्योतक। ये क्या करेगा बेटा? इंटरकैलरी, ये नोड्स पर प्रेजेंट होगा। कहाँ पर? नोड्स पर, या फिर लीफ के बेस पर। देखिए क्या होता है, जो हमारी टहनी होती है, मान लीजिए एक टहनी है, ये एक टहनी है, यहाँ पर नोड प्रेजेंट होगी, नोड, नोड आप मान लीजिए एक डुंडी टाइप होगी, यहाँ से बेटा पत्ती निकलेगी, ठीक है, पत्ती निकली। अब जो पत्ती है देखो ध्यान से देखो, ये जो एरिया है ये क्या है? नोड है, नोड, डुंडी बोलते हैं इसको लोकल में, मुझे बायोलॉजी का नहीं याद आ रहा है, इसको बोलते तो है कुछ, बट आप नोड याद रखिए। नोड, नोड कौन सा एरिया होता है जहां से पत्ती निकलती है। तो जो ये नोड है बेटा, तो जो ये नोड है ये कहाँ पर प्रेजेंट है? देखिए हमने लीफ बनाई, ऐसे लीफ जो है ये इसमें अटैच है, ठीक है, ये यहाँ पर क्या जुड़ी हुई है, तो ये इसका कौन सा एरिया होगा? बेस एरिया हो गया, आधार वाला। तो कहाँ पर प्रेजेंट होता है इंटरकैलरी? आपसे पूछेगा बेटा, ये पेपर में पूछेगा, आपसे जरूर पूछेगा। ये प्रेजेंट होता है at the base of the leaf. कहाँ पर? At the base of the leaf. कहाँ पर प्रेजेंट होता है? Base of the leaf. Writing देख लेगा, बाकी आप लिखिए base of the leaf. Intercalary meristematic is present on the base of the leaf and apical meristematic present on the tips of stems and roots, while the lateral meristematic ये प्रेजेंट होगा साइड साइड्स में। अब इसका कुछ ऐसा हम नाम नहीं दे सकते। बाकी इसका एक सेकंड नेम है लेटरल का, इसका जो सेकंड नेम है वो है cambium, C A M B I U M, cambium. बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। इसका सेकंड नेम पूछ सकता है, lateral meristematic is also known as which tissue, मतलब इसका एक और दूसरा नाम है, वो नाम क्या है बताइए, वो है cambium. By the way tissue की स्टडी को बोलते हैं हिस्टोलॉजी। क्या बोलते हैं? हिस्टोलॉजी। मुझे ये चीज़ फर्स्ट लेक्चर में ही बतानी चाहिए थी, लेकिन कोई बात नहीं। इसकी स्टडी को क्या बोलते हैं? हिस्टो, हिस्टोलॉजी, हिस्टोलॉजी, ठीक है। इसकी स्टडी को हिस्टोलॉजी बोलते हैं। अब बहुत से कहेंगे सर इसको टिश्यूलॉजी क्यों नहीं बोलते? बेटा नहीं बोलते, हिस्टोलॉजी बोलते हैं, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अब इसमें क्या पूछ सकता है आपसे, इसके बारे में पूछेगा Meristematic टिश्यू क्या होता है। Meristematic टिश्यू सेल से ही मिलकर बना है, सीधी सी बात है। अब जो चीज़ सेल से मिलकर बनी है तो हम उसके जो सेल्स हैं उसकी विशेषता के बारे में बात करेंगे तो हम बोल देंगे कि यही टिश्यू बना देगा। मतलब कि जो चीज़ जिससे बनी है हम उसकी क्वालिटी बता दें, उस चीज़ का फंक्शन बता दें तो हमारा काम बन जाएगा। मान लीजिए कि हमारा आ, मकान बना रहे हैं हम एक मकान। अब मैं आपसे, कोई मेरे से पूछे कि सर, सर आप इस मकान की कुछ खासियत बताइए, आप इस मकान के बारे में कुछ बताइए, मैं क्या बताऊंगा? मैं ऐसे नहीं कहूँगा कि ये मकान बहुत बड़ा है, ये मकान ये है वो है, ये तो बेटा फेंकने वाली बातें हो जाएंगी। लेकिन हम दूसरे तरीके से फेंकेंगे, अलग तरीके से। हम कहेंगे ये मकान है, इसमें एक एक ईंट की कीमत हज़ार हज़ार रुपये है, मतलब कि इस मकान की हर ईंट अलग तरीके की है, बहुत ही स्पेशल टाइप की है। इस मकान में लगाया हुआ सीमेंट बहुत ही यूनिक है, इस मकान में लगाए हुए दरवाजे बहुत ही अलग हैं। मतलब हम तारीफ़ किस चीज़ की कर रहे हैं, छोटी छोटी चीज़ों की तारीफ़ कर रहे हैं। तो देखिएगा, आप भी ट्राई करिएगा कभी कभी अपने यहाँ पर ट्राई करिएगा कभी किसी चीज़ को लेकर कि आप, आपके पास जो चीज़ है आपको अगर उसका शो ऑफ करना है, मैं प्रमोट नहीं कर रहा इन चीज़ों को, मैं समझा रहा हूँ इंटरेस्ट के लिए। मान लीजिए आपको किसी चीज़ की तारीफ़ करनी है तो डायरेक्ट मत करिए कभी भी, उसकी छोटी छोटी चीज़ों की तारीफ़ करिए और इससे ही फ़ायदा होता है, इससे ही लगता है कि आपके पास कुछ है। मान लीजिए आपके पास एक बहुत अच्छा फ़ोन है और आपको उसकी तारीफ़ करनी है, कोई आपसे पूछे कि ये फ़ोन क्या है, आप डायरेक्ट नहीं बताओगे this is Apple iPhone 12 Pro Max, no, आप ऐसे मत बताना। आप कहना कि इसके अंदर ये सेंसर है, ये सेंसर एक्स्ट्रा है, इसके अंदर इतने फाइव जी बैंड्स हैं, इतना अच्छा फ़ोन है, इसके अंदर ये super retina X D R display है, इसके अंदर ये टाइप का पैनल यूज़ हुआ है, इसके अंदर इस तरीके का कैमरा यूज़ हुआ है। तो आप छोटी छोटी चीज़ों के बारे में जब तारीफ़ करेंगे, क्वालिटी बताएंगे, तो सामने वाला बंदा कहेगा वाह क्या फ़ोन है। मतलब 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 क्या है कि हम इस चीज़ को टिश्यू के बारे में बात नहीं करेंगे, हम इसके सेल्स के बारे में बात करेंगे और इसके सेल्स की क्वालिटी के बारे में बात करेंगे। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए किस तरीके से हम क्वालिटी को इसकी बताते हैं और इसको कितना अच्छा हम दिखाने की कोशिश करते हैं, बहुत ही इसको सुंदर सुशील बनाने की कोशिश करते हैं, जिससे शायद आपको Meristematic टिश्यू से प्यार हो जाए। हम कोशिश करेंगे कि आपकी इससे बात बन जाए। देखिए क्या होगा, जो Meristematic टिश्यू है ये सेल से मिलकर बना है और उसकी सेल्स की हम क्वालिटी बताने वाले हैं। इसकी जो सेल्स हैं वो कैसी होती हैं, एक्टिव। कैसी होती हैं, एक्टिव।
एक्टिव मतलब क्या होती है? तैयार है, मतलब कि डिवीजन करने के लिए तैयार, विभाजन इनके अंदर देखने को मिलेगा, डिवीजन इनके अंदर देखने को मिलेगा। अच्छा, और ये बहुत फास्टली डिवाइडिंग सेल्स है, बहुत फास्टली डिवाइडिंग सेल्स है, एक्टिव सेल्स है मतलब कि डिवाइडिंग सेल्स है। प्लस में इनके अंदर जो न्यूक्लियस होगा वो प्रोमिनेंट होगा। प्रोमिनेंट का मतलब क्या होता है? जैसे ये व्हाइट बोर्ड है, जैसे ये व्हाइट बोर्ड है, सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किस कलर की होती है? रेड की होती है। अगर मैं इस पर लिखूं सारे कलर से, तो जो मैं रेड कलर से यूज़ करूंगा ना, वो बहुत दूर से भी दिख जाएगा आपको कि इधर रेड कलर का यूज़ हुआ है, ठीक है। प्रोमिनेंट का मतलब जो दूर से ही नोटिस हो, तो इसका जो न्यूक्लियस है वो कैसा होगा, उसका साइज बड़ा होगा, मतलब कि प्रोमिनेंट न्यूक्लियस होगा, प्रोमिनेंट, ठीक है, प्रोमिनेंट। यहाँ पर प्रोमिनेंट का मतलब बड़े साइज से है, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस मतलब इसका केंद्रक होगा जो वो नोटिसेबल होगा, उसको हम मतलब वो बड़ा होगा, साइज में कैसा होगा, उसका आकार बड़ा होगा, prominent nucleus, prominent nucleus, good. अब इसके अंदर एक चीज़ और है, इसका जो साइटोप्लाज्म है, इसका जो साइटोप्लाज्म है मतलब सेल के अंदर जो फ्लूइड सब्सटेंस भरा होता है, जहां पर बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस हो रही होती हैं, इसका जो साइटोप्लाज्म है गाइज, इसका जो साइटोप्लाज्म सी वाई टी से मैं डिनोट कर रहा हूं बेटा साइटोप्लाज्म को, देख लीजिएगा। जो इसका साइटोप्लाज्म है वो डेंस होगा, डेंस मतलब गाढ़ा घना, ठीक है, डेंस मतलब गाढ़ा घना, मतलब जैसे गाढ़ा क्या हो सकता है, अब यहाँ पर मेरा मार्कर काम नहीं कर रहा, मान लीजिए गाढ़ा हम बनाना चाहते हैं, देखिए इसको मैं ऐसे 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 कर दूँ, गाढ़ा होता जा रहा है, गाढ़ा होता जा रहा है, तो इसका जो साइटोप्लाज्म है वो बहुत गाढ़ा होगा। कैसा होगा? डेंस। साइटोप्लाज्म कैसा होगा? डेंस। डेंस मतलब गाढ़ा, इंपॉर्टेंट है बेटा इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, डेंस, डेंस मतलब गाढ़ा। और इसके अंदर थिन सेलुलोज देखने को मिलेगा, किसके अंदर? Meristematic टिश्यू के अंदर, यानी कि विभाज्य ऊतक के अंदर हमें थिन सेलुलोज देखने को मिलेगा। थिन सेलुलोज, इसके साथ क्या होता है? Thin cellulose, thin cellulose, okay. Cellulose की जो लेयर होती है प्लांट सेल्स में, सेलुलोज की सेल वॉल होती है, तो इधर भी सेल वॉल होगी क्योंकि यहाँ पर प्लांट्स के ही सेल हैं। जो वो प्लांट्स के सेल हैं उनकी जो सेल वॉल है वो कैसी होगी? थिन होगी, पतली होगी, ओके। अब वो पतली क्यों होगी बेटा? इसमें ना बहुत बड़ा वो है, झोल है इस लाइन में, पतली क्यों होगी आपसे पूछ सकता है। पतली इसलिए होगी ताकि डिवीजन होने में आसान हो। मैंने बोला ना कि ये एक्टिव है, एक्टिव है मतलब डिवीजन कर रहा है, विभाजन कर रहा है। अगर विभाजन कर रहा है तो उसको आसानी होनी चाहिए। आसानी होने के लिए यहाँ पर सेलुलोज की लेयर कैसी है बेटा? थिन है। इसके जो सेल है उसके बाहर जो सेल वॉल है उसकी लेयर, उसकी परत थिन है। आई थिंक आपको ये समझ आ रहा होगा। अच्छा गाइज, अब इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, वो है कि इसके अंदर कोई भी वैक्यूल कोई भी वैक्यूल, वैक्यूल पढ़ा है ना आपने, जो मैंने पढ़ाया था कि 50 टू 90% कवर करता है सेल का वॉल्यूम, वो एब्सेंट होते हैं। देखिए जो ये सेल्स हैं ये नवजात सेल्स हैं, Meristematic टिश्यू की जो सेल्स होते हैं वो नवजात हैं, वो भी अभी पैदा हुई हैं और वो डिवाइड भी कर रही हैं, नवजात है लेकिन डिवाइड कर रही है, तो उनके अंदर गंदगी बहुत कम बनेगी, उनके अंदर गंदगी बहुत कम बनेगी। और ये क्या करता है, वैक्यूल गंदगी को ही अपने अंदर क्या करता है, इकट्ठा करता है। जो सेल का सैप होता है, एस ए पी सैप, कूड़ा कचरा बोल देते हो आप उसको सिंपल में, तो जो सेल का सैप है वो बहुत कम बनेगा। तो जब वो कम बन रहा है तो वैक्यूल को हम एक्स्ट्रा फीस क्यों दे, क्यों दे भाई, नहीं देंगे ना इसको, मतलब वैक्यूल इसमें बहुत छोटा होगा। ठीक है, आपसे ये सब पूछ सकता है, मैंने आपको बता दिया। आज गाइज हमने Meristematic टिश्यू यानी कि विभाज्य ऊतक टिश्यू खत्म कर लिया है। कल हम permanent tissue, simple permanent, complex permanent, उसको थोड़ा अच्छे से पढ़ने की कोशिश करेंगे। आई थिंक आपको ये सब क्लियर हो गया होगा। और आप इस चैप्टर के जो मैं पढ़ाता हूँ, जो मैंने पहले पढ़ाया है, अगर आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से, मतलब अगर आप इन वीडियोस को अब देखना स्टार्ट कर रहे हो तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप सारी वीडियोस को देखें, जो मैंने सेल वाला चैप्टर पढ़ाया उसको भी देखें। साथ साथ यहाँ से जो मैं लिखता हूँ उसको शॉर्ट में लिख लिया करो। और कभी कभी मैं कुछ बातें बोलता हूँ और यहाँ पर नहीं लिखता, हो जाता है मेरे से भी, सबसे होता है, वो आप पॉज कर दिया करो। वीडियो को पॉज करने का ऑप्शन होता है, आप उसका यूज़ करिए ना, उसको यूज़ करके आप लिखिए, अपने दिमाग को एक्टिव रखिए, लिखते रहिए पढ़ते रहिए, दोनों लिखते रहिए पढ़ते रहिए। बाकी मैं आपको टेस्ट जो वीकली टेस्ट होते हैं वो तो होते ही रहेंगे, उसकी तैयारी के लिए आप क्या करें, इधर से पढ़ें, एन सी ई आर टी बुक को ज़रूर पढ़ लें। बेटा बायोलॉजी सब्जेक्ट है, कोई ये सब्जेक्ट फिजिक्स केमिस्ट्री या अलग सब्जेक्ट नहीं है, कोई यहाँ पर न्यूमेरिकल्स नहीं आते, टेंथ तक तो नहीं आते बेटा, इलेवन ट्वेल्थ में न्यूमेरिकल एक दो आते हैं बायोलॉजी में, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स आपको देखने को मिल जाएंगे 11th में ट्वेल्थ में बायोलॉजी के। किसको मिलेंगे, जो ज़्यादा पढ़ता है उसको ही मिलेंगे, हर किसी को नोटिस नहीं होगा, एक दो न्यूमेरिकल जरूर मिल जाएंगे हर बच्चे को फिर भी। तो ये बायोलॉजी सब्जेक्ट, इसको स्ट्रेटेजीज की, इसको पढ़ने की स्ट्रेटेजी काफ़ी अलग है, आप इसको डायरेक्ट नहीं पढ़ सकते, आप डायरेक्ट बुक से पढ़ोगे तो ऊपर से जाएगा। आप क्या करिए, वीडियो देखिए, समझिए उस चीज़ को, आपने समझ लिया ना, फिर आप उसको पढ़िए, देन आपको दिमाग में जाएगा, सीधा दिमाग में जाएगा और आपको अच्छे से समझ आएगा। इसलिए मैं आपको यही बात कहता हूँ कि आप पढ़िए यहाँ से वीडियो को देखकर, फिर आप बुक में जाकर उसको अंडरलाइन करके पढ़िए या अलग से शॉर्ट नोट्स बना लीजिए, यहाँ से भी शॉर्ट नोट्स बनाइए और अपना जो चैप्टर है उसको कंप्लीट करते रहिए और थोड़ा फास्टली कीजिए क्योंकि टाइम बहुत कम है, आपका टाइम बहुत कीमती है। चलिए तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और बिना बात घर से बाहर मत जाइए, मास्क का प्रॉपर यूज़ करिए और सैनिटाइज़र भी यूज़ करें तो बहुत अच्छी बात है। और हाँ, घर पर भी मास्क लगाए रखिए क्योंकि बुखार बुखार होता रहता है सबको, तो जिससे आपकी फैमिली वाले भी और आप भी दोनों सेफ रहेंगे। चलिए तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।